हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको हश इन 1998 की एक थ्रिलर मिस्ट्री मूवी एक्स्प्लेंड करने वाला हूँ एक हस्बन और वाइफ प्रेगनर होने के बाद उनके विलेज में जाते हैं वहाँ वाइफ का इंकाउंटर बहुती अजीब वजीब चीजों से होता है तो चलिए इस मूवी को एक्स्प्लेंड करना स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हमारे मेन करेक्टर जैक्सन और हेलन ये दोनों हम गाड़ी में देखते हैं जैक्सन पहली बार हेलन को अपनी मदर मार्था से मिलने के लिए ले जा रहा है हेलन उससे पुछती है कि मुझसे पहले तुमारी कितनी गर्फेंड को तुम घर लेकर गए हो जैक्सन कहता है कि वैसे कोई भी नहीं थी Jackson के मदर से मिलने के लिए Helen पहले ही नर्वस थी और अब और भी नर्वस हो जाती है Helen को Jackson के घर के बारे में कुछ भी पता नहीं था जब वहाँ पोचते हैं तो एक बड़े से पैलेस की तरह ही ये घर है बहुत ही सर्प्राइस्ट होती है आज बहुत ही रात हो चुकी थी तो मार्था अल्रेटी सोई हुई है उसने Jackson को कहा था कि वो और Helen ये अलग-अलग रूम में सोय है Jackson Helen को ये बात बताता है पर फिर उसे अपने ही रूम में ले कर जाता है सुबह होती है Helen उठती है और उसके बेड़ के पास ही ब्रेकफास्ट पड़ा हुआ है उसे बहुत अच्छा लगता है क्योंकि उसे लगता है कि Jackson ने उसके लिए ब्रेकफास्ट बनाया है वो Jackson पर खुश होकर उसे ढुनने के लिए निकल पड़ती है पर तभी वहां Martha दिख जाती है Helen ने कुछ भी कपड़े नहीं पहने थे और इसी तरीके से वो Jackson की मदर से पहली बार मिली ये सब रियलाइज करकर वो बहुत शर्मेंदा हो जाती है वो Martha से सौरी कहती है Martha कहती है कि मुझे लगा था कि तुम अलग रूम में होगी इस ओकर्ड मीटिंग के बाद ये सिन यही खतम होता है इसके बाद नेक सिन में हम देखते है Jackson, Martha और Helen ये सब होर्स राइडिंग के लिए आते है इनका घर बहुत ही बड़ा है पर इसके आसपास की भी बहुत सारी लैंड इनकी है ये होर्स भी ब्रीड करते है और अपने ही लैंड पर इने राइड भी कर सकते है Martha को लग रहा था कि Jackson Christmas के लिए यही रुकने वाला है पर Jackson उसे कहे देता है कि मेरा ऐसा कोई भी प्लान नहीं था वो एक दो दिनों में यहाँ से चले जाने वाला है बहुत दिनों बाद Jackson घर आया था Martha को लगा था Christmas के लिए वो रुकेगा ये सब सुनकर वो अफसेट हो जाती है वो आगे चली जाती है तो Helen भी Jackson को समझाती है वो गहती है कि जाओ अपनी मदर से तुम बात करो उसे नाराज मत होने दो रात में हम देखते है कि Jackson और Helen एक साथ है Helen का डे बहुत ही अच्छा गुजरा है तो बहुत ही खुश है वो जैक्सन से कहती है कि यह सब बहुत ही ब्यूटिफुल है यह हाउस तुमारा बैक्राउंड यह सब बहुत ही अच्छा है इसके बाद यह दोनों इंडिमेट हो जाते है नेज दिन यह दोनों और मार्था चर्च जा रहे है बाहर बहुत थंड है और हेलन ने कुछ भी स्वेटर ने बहना मार्था इस काफ लेकर उसे व्रैप करती है हेलन के गले में एक पुराना सा लॉकेट है जो मार्था देखती है इसमें एक कपल की फोटो है तो मार्था उसे पुछती है कि यह कौन है Helen कहती है कि यह मेरे mother and father है Martha बोलती है कि अब यह कहा है Helen कहती है कि जब मैं छोटी थी तब यह गुजर गई थे Martha को यह सुनकर बहुत बुरा लगता है इसके बाद Jackson उनके पास आता है और यह सब church जाते है चर्च में प्रेयर खत्म हो जाने के बाद जैक्सन विलेज के लोगों से मिलता है बहुत सालों बात आया है तो सबसे बाते करता है पिन लोगों में से एक आदमी कहता है कि मुझे बहुत अच्छा लगा कि तुम वापस आ चुके हो एक्च्छल में मार्था ने सब लोगों से कहा था कि जैक्सन अब उसके पास ही रहने वाला है धराने के बाद जैक्सन मार्था से पुछता है कि तुमने ऐसा क्यों कहा मार्था यह थी है कि अब तुम्हें यही रहना चाहिए तुम्हें वैसे भी तुम्हारा जॉप अच्छा नहीं लगता Jackson कहता है कि Helen का जॉप वा है हम ये सब छोड़ कर नहीं आ सकते हैं मारता फिर मज़ाग में Helen से कहती है कि तुम मेरे बेटे को मुझसे दूर कर रही हो तुम बहुत ही selfish हो Next day जब Helen horse riding कर रही थी तो अपनी की land में गुम हो गए उसे घर वापस कैसे जाना है ये समझ में नहीं आ रहा था वहाँ फिर उसे एक poultry समालने वाला आदमी दिखा ये आदमी उसे घर कैसे जाना है इसके सब direction दे देता है वो बहुत ही creepy था वो घर आने के बाद Jackson से बात करते है इंटिमेट हो रहे थे accidentally मार्था घर में घुम रही थी तो इन दोनों को उसने देखा Helen और मार्था एक दूसरे से good bye ले रही थी Helen इतने दिन आ रही ये सब perfect था उसके खुद के parents नहीं है तो मार्था उसे mother की तरह लगी ये सब बहुत भी beautiful था तो ये रोने लग जाती है इसके बाद Jackson और वो वहाँ से जले जाते है जिस तरह से New York में इनका routine चलता था उसे दरीके से continue होता है एक दिन Helen presentation दे रही थी अचानक से उसे उल्टी आ गए उसके बाद उसने कुछ test वोगरा ली Jackson जब घर पर आता है तो उसे हो कहती है कि वो pregnant है Jackson डारेक्ली उसे उससे शादी करने के लिए कहता है Helen को नहीं लगता कि वो serious है पर Jackson कहता है कि हम इतने सालों से एक साथ है तुमने ही मुझे कहाता कि जब तक हम pregnant नहीं हो जाते तब तक शादी करने का कोई भी point नहीं है Helen भी अब इसके लिए मान जाती है अब ये news बताने के लिए Jackson अपनी मदर Martha को call करता है वो जब बताता है तो Martha डारेक्ली पूछ लेती है वो कहती है क्या वो pregnant है Jackson पूछता है कि तुम्हें कैसे पता Martha कहती है ये सब चीजे मदर को पता होती है Martha भी इन सब चीजों के लिए excited है वो कहती है कि तुम्हारी शादी हम यही हमारी land पर करेंगे Jackson को city में ही शादी करने थी पर Martha उसे village में शादी करने के लिए मना लेती है अब wedding डे आता है और इनकी wedding बहुत ही beautiful होती है इस wedding में एक old woman आई हुई है Helen उसे पहचान नहीं पाती है तो उसे पास आती है यह old woman Helen से गहती है कि दुनों कभी lunch के लिए आई ही नहीं Helen को कोई भी lunch के बारे में पता ही नहीं था यह old woman कहती है कि मैंने Martha से बात की थी और उसने कहा कि तुम बहुत ही busy हो यह आपने आपको introduce कराती है और कहती है कि मैं Jackson की grand mother हू Martha ने तो wedding के लिए मुझे invite भी नहीं किया था grandmother फिर Helen की ring देखती है वो गहती है कि यह मैंने Martha को दी थी मैंने जब उसे दी थी तो उसके बारे में मुझे ज़्यादा कुछ पता नहीं था indirectly grandmother Helen से कह रहे होती है कि Martha बहुत ही dangerous है wedding हो जाने के बाद Helen और Jackson फिर से New York में आते हैं इनके apartment के आगे का Porsche का light खराब हो चुका था Helen Jackson को कहती थी कि से जल्दी से repair करवा दो पर उसने कभी भी करवा ही नहीं एक दिन Helen जब घर पर आये तब उसके पीछे बीचे एक गुंडा अंदर घुसाया Porsche में अंधेरा था तो उसे देख नहीं पाई उसने उसे चाकू लगाया Helen बहुत ही डर गई Helen ने उसे कहा कि मुझे कुछ भी मत करो मैं pregnant हूँ वो Helen का locket निकाल लेता है उसके पेट पर वार करकर उसे जाते जाते कह कर जाता है कि मुझे पता है कि तुम कहा रहती हो कुछ भी उल्टा सिदा मत करना Helen अपने बच्चे के लिए बहुत ही डर गई थी उसके बाद वो डारेक्टली होस्पिडल में आती है चेक अप वेगरा करवाया जाता है और बेबी सेफ है थोड़ी दिर में जैक्सन भी वहाँ पोच्चता है इसके बाद जैक्सन अपनी पोच्च की लाइट बदलवाता है डोर की कीज भी वो चेंज करवा लेते है हिलन को बहुत डर लगता है अवे पर उस चोर की आवाज उसके माइंड में उसे आती रहती है जब ये दोनों घर पोच्चते है तो मार्था अल्रेडी घर में है उन्हों एक सप्राइज देती है डिनर के वक्त फिर मार्था जैक्सन से बात करती है वो अब बोड़ी होती जा रही है और उसकी प्रॉपरिटी को मैनेज करना ये उसके लिए हार्ड है तो जैक्सन को कहती है कि मुझे अब ये प्रॉपरिटी बेज देनी है एक बायर ने उसे ओफर भी दी है जैक्सन कहता है कि बहुत ही कम बैसे है तीन साल पहले इसे ट्रिपल कीमत हमें देने के लिए लोग रेडी थे मारता बोलती है कि अब प्रॉपरिटी सही से मेंटेन नहीं है इसी वज़े से सब हो रहा है फादर के गुजर जाने के बाद विल में डारेक्ट लिए जैक्सन को मिली थी जैक्सन फिल इस प्रॉपरिटी को और भी डेवलप करने के लिए प्लान मनाता है अपनी मदर को सब इंस्ट्रक्शन वो देने वाला है सेल करने से पहले वो इसे इंप्रॉप करेंगे यानि कि प्राइजिंग बढ़ जाए वो जब ये प्लान मना रहा था तो हेलन उससे कहती है कि हम वहाँ जा सकते हैं ये सब काम हम खुद कर सकते हैं प्रेग्नन होनी की वज़े से हेलन अब जॉब नहीं करें और जैक्सन खुद एक आर्किटेक्ट है जैक्सन हेलन से कहता है क्या मेरी मदर के साथ तुम अच्छे से रह पाओगी तो हेलन कहती है कि मुझे तुमारी मदर पसं है कोई भी प्रॉल्लम नहीं है वो कहता है कि बच्चे का क्या हेलन कहती है कि हमारे बच्चे के लिए वहाँ बड़ा होना एक अच्छी बात है नुई-यॉक में नॉइस, पूलुशन है यह बच्चों के लिए अच्छा नहीं है जैक्सन फिर सिरेस होता है हेलन से कहता है मेरे फादर के बारे में तुम्हें एक इंपोर्टन चीज मुझे बताने है वो जब छोटा था तब उसके मदर और फादर की फाइट चल रहे थी उसके फादर ने मदर पर चीट किया था दूसरी औरत के लिए हमेशा उन्हें छोड़ कर वो जाने वाले थे किया था पर फिर भी उसे बहुत बुरा रखता है हेलन कहती है कि शायद उस घर में जाना तुम्हारे लिए डिफिकल्ट हो पर ये सब चीजे तुम्हें फेस करने पड़ेगे तुम हमेशा इन सब से इन इमोशन से दूर नहीं रह सकते इसके बाद इस डिसाइड करकर जैक्सन के मदर के पास पहुच आता है हेलन अच्छे से रेस लेती है जैक्सन भी प्रॉपर्टी को डेवलप करने के लिए वहाँ सारे काम करता है एक दिन मार्था जैक्सन से बात करती है जब भी औरत प्रिंग्नेंट हो तब उससे कोई इंटिमेट हो यह उसे अच्छा नहीं लगता थोड़े दिनों के लिए तुम हेलन से ज़रा डिस्टन्स मेंटेन रखना जैक्सन मदर से कहता है कि हमारी चीजों में तुम ज़्यादा इंटरफेर मत करो मुझे जो सही लगा वही मैं करूँगा जैक्सन इस पर ज़रा सोचता है हेलन घर में ज़रा साफसफाई कर रही थी तो बहुत सारे चुहे उस पर गिर गए वो बहुत ही डिस्टब हो गए वो फिर एक रिलैक्सिंग बात लेती है मार्था भी हेलन को अच्छा लगे तो इसके लिए टी ली कराती है हेलन कहती है यूँचे बहुत ही अजीव सा लगता है मार्था ये थी है कि ये सब बहुत ही नॉर्मल है प्रिग्ननसी में अलग-अलग इमोशन आते रहते है तुम एक बहुत ही ब्यूटिफुल लड़की हो जैक्सन तुम्हे कुछ भी कहे या बोले इस फ़र तुम ध्यान मत रखना प्रिग्ननसी के वक्त आदमी ज़रा अलग बिहेव करते है मार्था ये थी है कि मेरे हस्बन में मुझसे डिवोटेट थे पर जब मैं प्रिग्नन्ट थी तो वो मेरे पास ही नहीं आते थे यहां हम देख सकते हैं कि मार्था जैक्सन और हिलन की बीच में एक दरार बरान की कोशिश कर रही है उसने जैक्सन को हिलन से दूर रहने के लिए कहा और हेलन को खा, आदमी प्रेग्नेंसी के वग, दूर रहने लग जाते है, हेलन भी ये सुनकर वरी करने लग जाते है, मार्था से कहती है, जैक्सन को उपर वेज़ दो, मार्था नीचे आकर जैक्सन से मिलती है, पर हेलन ने जैक्सन को उपर बुलवाया है, ऐसा कुछ भी उ हो वो विश्च करते हैं कि हैलन इस विक्नेट्स की वज़े से बैभी लूज ना कर दें मार्था न ऐसा क्यों कहा तो हेलन उसवर बहुत इनाराज हो जाती है यही पर हेलन जैक्सन की ग्रैंड मदर को भी देख सकती है उसे मिलने के लिए जा रही थी पर उसे मार्था रोक लेती है वो उसे स्टिकली मना करती है तुम उसे नहीं मिल सकती है हेलन कहती है कि मुझे कोई भी कंट्रोल नहीं कर सकता है वो आगे जा रही थी तो मार्था जोर से चिलाती है इस चीक की वज़े से होर्स आउट ओफ कंट्रोल हो जाता है हेलन नीचे गिर गे और इस वज़े से हर्ट हो सकती थी यहाँ भी मार्था सक्सेसफुल होगे हेलन और ग्रैंड मदर यह दोनों एक दूसरे से नहीं मिल पाए एक दिन जैक्सन और हेलन सोनोग्राफी करने के लिए डॉक्टर के पास जाते है डॉक्टर हेलन से कहता है कि घर पर ही तुम क्यों प्रेग्नसी करवाना चाती हो यह बहुत ही डेंजरस हो सकता है हेलन ऐसा कुछ भी नहीं चाती है पर मार्था ने डॉक्टर को कहा था हेलन मार्था पर बहुत ही चीट गई है तो ये सब Jackson से को complain करती है Jackson इसे ज़ादा seriously नहीं लेता Helen फिर Jackson की Grandmother से मिलने के लिए जाती है Martha जो भी सब कर रही है ये Helen Grandmother को बताती है Helen और Jackson की बीच में जो दुरिया बढ़ रही है इसके पीछे भी Martha ही है Grandmother कहती है कि Martha बहुत ही dangerous है Martha हमारी सिर्फ एक employee थी उसने मेरे बेटे को फसा लिया उसने कभी भी मेरे बेटे से पयार नहीं किया उसने हमेशा Jackson को अपने फादर के खिलाव भढ़काया उसने मुझसे भी उसे कभी मिलने नहीं दिया वो तुम्हारे साथ भी यही करेगी Jackson को वो तुम से दूर कर देगी Helen Grandmother से पुछती है एक Jackson के फादर Martha को छोड़ देने वाले थे Grandmother कहती है कि कोई भी Martha को छोड़ कर नहीं जा सकता तुम Jackson को मेरे बास लेकर आओ उसे सब कुछ में समझाओंगी रात में Helen Jackson को समझाती है कि तुम्हारी Grandmother से तुम मिलकर आओ वो जब समझा रही थी तब Martha यह सुन लेती है Martha बहुत ही कुसा है और वो डारेक्ली Grandmother के पास भोच जाती है वो से कहती है इस Old Hitch Home में तुम रह रही हो यह बहुत ही expensive है सब कुछ में ही pay कर दियो Grandmother के थी है कि मेरा बेटा सब कुछ पैसे तुमारे लिए छोड़ कर गया था यही तुम pay कर रही हो मार्था के थी है कि मुझे कोई भी problem नहीं है पर मैंने तुम से सिर्फ एक ही चीज़ मांगी थी मैं और मेरी family से तुम दूर रहना Grandmother स्टीम ले रही थी यह सब गलत है मुझे तुमारे support की बहुत ही जरूरत है वोसे फिर से नियू यॉक चलने के लिए मना लेती है जैक्सन फिर मार्था से बात करता है मार्था कहती है कि ठीक है तुमारी wife को जहा जाना है वहां जा सकती है थोड़े दिनों में horse की race है तो कहती है कि race खतम करकर तुम जाना नेक्सिन में हम देख सकते है कि मार्था टाउन में आती है और डॉक्टर से मिलती है डॉक्टर से वह कहती है कि हैलन जरा वरीड है उसकी फ़र्स प्रेग्नेंसी है तो जरा लेट हो रहा है वो डॉक्टर से पूछ लेती है कि क्या हम इस pregnancy को जरा आगे ला सकते हैं डॉक्टर भी उसे casually एक ड्रग का नाम बता देते हैं जिसे जल्दी pregnancy हो जाए Jackson अब एक दो दिनों के लिए race के लिए चला जाता है डिनर बनाते वक्त डेजर्ड में मार्था एक केक बनाती है इसी केक में pregnancy जल्दी हो इसकी medicine मिला दी है नेकसिन में हम देखते हैं कि Helen grandmother से मिलने के लिए आई हुई है Helen कहती है कि यहाँ आना यह मेरा ही decision था वो अपने फादर की death के लिए खुद को blame करता है मुझे लगा था कि अपने emotion से यहाँ पर वो सही से उबर सकता है grandmother यह सुनकर surprise होती है गहती है जैकसन के फादर के मरने के लिए जैकसन के से जिम्मेदार हो सकता है उनकी death farming का एकाउजार उनके सर पर लगकर हुई थी यह सब कुछ newspaper में था हेलन को यह अजिब लगता है वो फिर जैकसन के फादर का कोई affair था या नहीं यह भी पूच लेती है अब वे क्या था यह हमें आगे पता चलेगा रात में dinner के वक्त मार्था एक cake हेलन को खिलाना चाहती है हेलन का cake खाने का mood नहीं है पर फिर भी उसे force करती है हेलन फिर अपने room में cake को लेकर जाती है रात में उसे ज़रा भूग लगती है तो पुरा वो खा लेती है सुबा होने पर हेलन को pain स्टार्ट हो जाता है मार्था कही भी आसपास नहीं है तो house में उसे वो ढूणने लग जाती है दूंटे दूंटे एक room में आती है ये room मार्था ने पुरा baby toy से सजाया हुआ है इस room को check करती है तो एक drawer में उसे अपना ही locket मिल जाता है ये वही locket है जो चोर ने उसे चुरा लिया था इससे वो figure out करती है कि मार्था ने उस चोर को उसके घर बर भेजा हुआ था मार्था का ये हमेशा से plan था हेलन डर जाय और वो यहाँ village में आकर रहे है हेलन बहुत ही डर जाती है अचनक से मार्था वह आती है तो इस locket को छुपा लेती है जब मार्था हेलन को घर में लेकर जा रही है तब हेलन अचनक से रुख जाती है वो गहती है कि अब में और जाता नहीं चल सकती है वो पानी मांगती है मार्था जब घर में जाती है तो हेलन एक गाड़ी में बैठती है वहाँ से भागने के कुशिश कर दिया वो गेट तक आती है पर गेट लॉक्ट है मूवी के बीच में हमने दिखा था कि एक पोल्ट्री वाला आदमी भी उनके लैंड पर रहता है उस आदमी सेलन पुछती है कि आहां से वो बाहर कैसे निकल सकती है जब उसका आवाज सुनती है तो उसे पादा चलता है कि उसके घर में आने वाला चोण यही आतमी था डर कर जल्दी से वहाँ से भाग जाती है आगे चलकर उसकी गाड़ी मड में स्टख होती है वो आगे जा नहीं सकती है तो पैदल ही रोड तक फोच जाती है वो help मांग रही थी पर कोई भी नहीं रुखता जल्दी से मार्था उसे ढून लीती है अब Helen लेबर में है Helen उससे help मांगती है वो चाहती ही कि मार्था उसे hospital में लेकर जाए और मार्था कहती है ये सब pen तुम्हें अब सहन करना पड़ेगा जैक्सन रेस ट्रैक से घर बर कॉल करता है Helen कैसी है वो पूछना चाहता है पर मार्था उसे phone ही नहीं देती है Helen चिल्लाने लगती है येनिकी जैक्सन उसे सुन पाए पर मार्था कहती है कि लाइन में ज़रा disturbance है और phone रग देती है थोड़ी देर में खुद मार्था बच्चे की डिलेवरी कर डालती है Helen को डॉक्टर की जुरुवत है वो वीक है और बहुत सारा खुन उसका बहे रहा है और मार्था उसे help नहीं करने वाली वो Helen से कहती है कि मैंने already गाव में सब लोग को कह दिया है कि तुम बहुत ही वीक थी तुम अगर यहां मर भी गए तब भी भी कोई शक नहीं करेगा डॉक्टर को भी उसने पहली बता दिया था कि एलन चाती है कि घर में उसकी डिलेवरी हो अब लास्ट में मार्था के बास एक ड्रग है वो यह हेलन को देखकर मार ही डालने वाली थी तो भी वहाँ जैक्सन पहुच आता है इस ड्रग को छुपा देती है जैक्सन को लगा ही था कि कुछ गड़बढ है तो जल्दी घर आ चुका है मार्था जैक्सन को उसका बेटा दिखा दिया वो गहती है कि हेलन को जरा रेष्ट करना है तो हम जरा यहाँ से बाहर चलते है बहुत रात हो जाने के बाद मार्था हेलन के पास आती है फिर से उसे मारने का ट्राय करने वाली है पर वहाँ जैक्सन सोया हुआ है वो जैक्सन से कहती है कि तुम ज़रा प्रॉपर रेश्ट कर लो यही काउच पर तुम नहीं सो सकते हैं जैक्सन कहता है कि जब हेलन उठेगी तब मैं उसे देखना चाहता हूं जैक्सन मानता नहीं और यही सोता है सुबह होने के बाद हेलन को होश आता है वो अपने बेबी को देख कर बहुत ही खोश है हेलन पुछती है कि मार्था का आ है वो जैक्सन को मार्था के बारे में कुछ भी नहीं बता दिये जब ऐसा ब्रिक्फेस्ट करने के लिए नीचे आते है तो हेलन के पास एक बैग में कुछ है मार्था बोचती है तुमारे बैग में क्या है हेलन पुछती है कि जैक्सन के फादर जिस चीज से मरे थे यह चीज इसमें है यह खेती का इक्विक्मेंट है और इस पर गिरकर कोई भी आदमी मर नहीं सकता Jackson को लगा था कि उसके फादर स्टेर्ज से गिर कर मरे थे तो ये भी गलत था वो हिलन से कहता है कि तुम क्या बात कर रही हो Helen बोलती है कि ये सब कुछ निउस्पेपर में था ये कोई भी गलत बात नहीं कर रही हूँ Martha सुनकर बहुत ही डिस्टब हो जाती है वो अपने आपको डिफेंड करने की कोशिश करती है Jackson को भी याद आता है Martha जब उसके पास पहुचे तब उसके हाद में यही एकुपमेंट था इससे वो रियलाइस करता है कि शायद Martha ने उसके फादर को माय डाला Helen Martha से कहती है कि तुम्हारा अफेर था उसे कॉल करने का प्रिटेंड करती है Martha बहुत ही डर जाती है Helen कहती है कि वो दो साल पहले मर चुका है तुम्हें ज़ादा डरने की जुरूरत नहीं है Martha फिर से Jackson को समझाती है यह सब गलत है मैंने इसा कुछ भी नहीं किया Helen कुछ भी प्रूव नहीं कर सकती है Jackson कहता है कि उसे प्रूव करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है वो गहता है कि आप पूरी प्रॉपर्टी में सेल कर दूँगा Martha को कुछ भी नहीं मिलने वाला Martha रोने लग जाती है Helen से कहती है कि तुमने मेरे बेटे को मुझसे चुराया है मेरा फार्म, मेरे सब कुछ प्रॉपर्टी तुमें चाहिए तुम मेरी जैसी बनना चाहती हो Helen गुस्य में Martha को स्लैप करती है और वहाँ से चली जाती है मुवी के लास्ट में जैक्सन अपनी ग्रैंड मदर से मिलता हुआ में दिखता है फिर से ग्रैंड मदर से अपनी रिलेशन्शिप सही करता है Martha हमारी एक अपसेशिव करेक्टर थी वो एक मर्डरर थी और सिर्फ अपने बेटे से पैर करती थी उसके और उसके बेटे के बीच में कोई भी आ जाए यह वो इमेजिन नहीं कर सकती थी अपनी फैमिली को बढ़ाने के लिए हिलन से सिर्फ उसे ग्रैंड चाइल चाहिए था हिलन को बेटा होने के बाद उसने हिलन को मार डालने की पूरी कोशिश की लास्ट में सब कुछ सच बहार आ गया और वो अकेली रहे गए जैक्सन के फादर की डेट के लिए जैक्सन अपने आपको हमेशा से ब्लेम करता था सब कुछ पता चलने के बाद अब सही से वो अच्छी फैमिली स्टार्ट कर सकता है इसी तरह से यह मूवी इंड होती है अगर आपको मूवी का लिंक चाहिए तो इंस्टाग्राम पर आकर आप ले सकते हो इंस्टाग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुवीज लेकर आद रहता हूँ तो प्लीज इस चनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल निटिविशन आइकोन दबाने मिश मत भूलें फिर से में लेंगे और एक नहीं मुवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखे